नमो नारायण, जय महाकाल, जय मां बगलामुखी। सभी मेरे दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। आशा करता हूं आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, आपकी आध्यात्मिक उन्नति आगे बढ़ रही होगी। आज के मेरे वीडियो का टॉपिक है पितृदोष। ये कई दोषों में से एक दोष होता है जो व्यक्ति की कुंडली में, होरोस्कोप में और उसके साथ साथ चलता है। जिसके कई लक्षणों के बारे में मैं बताऊंगा, कारण के बारे में भी बताऊंगा और निवारण के भी बारे में बताऊंगा। इस वीडियो को, इस ज्ञान को मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों और बहनों ध्यान से सुनिएगा, पूरा सुनिएगा और बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, अन्यथा आप बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी से वंचित रह जाएंगे। अगर आप जानना चाहते हैं कि पितृदोष क्या है, इसके लक्षण क्या है, कारण क्या है और निवारण क्या है, तो उसके लिए आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। आपका कोई भी समय ना लेते हुए मैं इस टॉपिक को आगे बढ़ाता हूं। सबसे पहले पितृ कौन होते हैं? पितृगण हमारे पूर्वज हैं जिनका ऋण हमारे ऊपर है, क्योंकि उन्होंने कोई ना कोई उपकार हमारे जीवन के लिए किया है। मनुष्य लोक से ऊपर पितृलोक है, पितृलोक के ऊपर सूर्यलोक है और इससे भी ऊपर स्वर्गलोक है। आत्मा जब भी अपने शरीर को त्याग कर सबसे पहले ऊपर उठती है तो वह पितृलोक में ही जाती है। वहां हमारे पूर्वज मिलते हैं। अगर उस आत्मा के अच्छे पुण्य हैं तो ये हमारे पूर्वज भी उसको प्रणाम कर अपने को धन्य मानते हैं कि इस अमुक आत्मा ने हमारे कुल में जन्म लेकर हमें धन्य किया। इसके आगे आत्मा अपने पुण्य के आधार पर सूर्य लोक की तरफ बढ़ती है। वहां से आगे यदि और अधिक पुण्य है तो आत्मा सूर्य लोक को भेजकर स्वर्गलोक की तरफ चली जाती है। लेकिन ऐसा करोड़ों में से एकाध आत्माएं ही होती हैं। कुछ आत्माएं ऐसी होती हैं जो परमात्माओं में समाहित हो जाती हैं, जैसे दोबारा जन्म ही नहीं लेना पड़ता है। लेकिन मनुष्य लोक एवं पितृलोक में बहुत सारी आत्माएं पुनः अपनी इच्छा वश में, मोह वश में अपने कुल में जन्म लेती है। अब बात आती है कि फिर पितृदोष क्या है।
हमारे यही पूर्वज जब अपने सूक्ष्म व्यापक शरीर से अपने परिवार को देखते हैं और महसूस करते हैं कि हमारे परिवार के लोग ना तो हमारे प्रति श्रद्धा रखते हैं और ना ही इन्हें कोई प्यार या स्नेह है, तब ये आत्माएं दुखी होकर अपने वंशजों को श्राप दे देती है, जिसे पितृदोष कहा जाता है। पितृदोष एक तरीके से एक अदृश्य बाधा है। ये बाधा पितरों द्वारा रुष्ट होने के कारण होती है। पितरों के रुष्ट होने के बहुत से कारण हो सकते हैं। आपके आचरण से हो सकता है, किसी परिजन द्वारा की गई गलती से हो सकता है, श्राद्ध आदि कर्म ना करने से हो सकता है, अंत्येष्टि कर्म आदि में किसी भी प्रकार की त्रुटि यानी गलती के कारण हो सकता है। इसके अलावा भी मानसिक अवसाद, व्यापार में नुकसान, परिश्रम के अनुसार फल न मिलना, वैवाहिक जीवन में समस्याएं, करियर में समस्याएं और जीवन के हर क्षेत्र में व्यक्ति और उसके परिवार को बाधाओं का सामना करना पड़ता है। अगर पितृदोष होगा तो कितनी भी अनुकूल ग्रहों की स्थिति क्यों ना हो, गोचर क्यों ना हो, दशाएं क्यों ना हो, फिर भी शुभ फल नहीं मिलता है। कितना भी पूजा पाठ आप करा लें, देवी देवताओं की अर्चना कर लें, उसका भी शुभ फल नहीं मिल पाता है। पितृदोष दो प्रकार से आपको प्रभावित करता है। पहला, अधोगति वाले पितरों के कारण और दूसरा, ऊर्ध्व गति वाले पितरों के कारण। अधोगति वाले पितरों के दोषों का मुख्य कारण परिजनों द्वारा किया गया गलत आचरण होता है, अतृप्त इच्छाएं होती हैं, जायदाद के प्रति मोह होता है, गलत निर्णय परिजनों द्वारा होता है, परिवार के किसी परिजन को अकारण कष्ट देने पर पितर क्रुद्ध हो जाते हैं और परिवारजनों को श्राप दे देते हैं और अपनी शक्ति से आपको नकारात्मक फल प्रदान करते हैं। अब दूसरा आते हैं ऊर्ध्व गति वाले पितर। ये पितृदोष उत्पन्न नहीं करते हैं, परंतु उनका किसी भी रूप में अपमान होने पर अथवा परिवार के पारंपरिक रीति रिवाजों का निर्वहन नहीं होने पर पितृदोष उत्पन्न कर देते हैं। इनके द्वारा उत्पन्न पितृदोष से व्यक्ति की भौतिक एवं आध्यात्मिक उन्नति बिल्कुल बाधित हो जाती है। फिर चाहे वो कितने भी प्रयास क्यों ना करे, कितनी भी पूजा पाठ क्यों ना करे, उनका कोई भी कार्य पितृदोष सफल नहीं होने देता है। पितृदोष के निवारण के लिए सबसे पहले आपको यह जानना जरूरी होता है कि किस ग्रह के कारण और किस प्रकार का पितृदोष उत्पन्न हो रहा है।
और देखिए, हमारे ऊपर मुख्यतः पांच तरीके के ऋण होते हैं। नंबर वन मातृ ऋण, नंबर टू पितृ ऋण, नंबर तीन मनुष्य ऋण, नंबर चार देव ऋण और नंबर पांच ऋषि ऋण। इस तरीके से हमारे ऊपर ऋण भी होते हैं। जब भी कोई इंसान किसी की धन संपत्ति हरण कर लेता है, गरीबों को सताता है, बेबस को सताता है, लाचार लोगों को सताता है, तब ऐसे में उस परिवार के सदस्यों का किसी असाध्य रोग से ग्रस्त होना तय है और बहुत सारे दोष उस परिवार में उत्पन्न हो जाते हैं। ऐसे परिवार को पितृदोष युक्त या शापित परिवार कहा जाता है। इसका उदाहरण रामायण में श्रवण कुमार के माता-पिता के श्राप के कारण दशरथ के परिवार को हमेशा कष्ट झेलना पड़ा। पितृदोष की शांति के उपाय के बारे में हम बात करते हैं। वैसे तो सामान्य उपायों में पिंडदान, सर्प पूजा होती है, ब्राह्मणों को गोदान होता है, कन्यादान होता है, तालाब आदि बनवाना होता है, मंदिर प्रांगण में पीपल बड़ यानी बरगद जो होता है उसका देववृक्ष लगवाना होता है, श्री विष्णु जी के मंत्रों का जाप करना होता है और प्रेत श्राप को दूर करने के लिए सबसे बढ़िया श्रीमद् भागवत का पाठ करना चाहिए। भगवान भोलेनाथ की तस्वीर या प्रतिमा के समक्ष बैठकर घर में ही भगवान भोलेनाथ का ध्यान कर निम्न मंत्र की अगर आप एक माला करते हैं जो मैं आपको बताने जा रहा हूं, तो समस्त प्रकार के पितृदोष संकट आपके समाप्त हो जाते हैं। मंत्र जाप प्रातः या सायंकाल आप कभी भी कर सकते हैं। मंत्र है ओम तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाय च धीमहि तन्नो रुद्रः प्रचोदयात्। अपने माता पिता बुजुर्गों का आप सम्मान करें, सभी स्त्री कुल का आदर करें, सम्मान करें। इस तरीके से पितृ आपके खुश होते हैं। पितृदोष जनित संतान कष्ट को दूर करने के लिए हरिवंश पुराण का श्रवण करें या स्वयं नियमित रूप से पाठ करें। प्रतिदिन दुर्गा सप्तशती या सुंदर कांड का पाठ करने से भी इस दोष में कमी आती है। सूर्य जगत के पिता हैं, आपके पिता को रिप्रेजेंट करते हैं। आपके घर में जो पिताजी हैं वो सूर्य के ही कारक हैं। अतः तांबे के लोटे में आप जल भरकर उसमें लाल फूल, लाल चंदन का चूरा, रोली आदि डालकर सूर्य देव जी को अर्घ देकर ग्यारह बार ओम घृणी सूर्याय नमः मंत्र का जाप करने से पितरों की प्रसन्नता होती है एवं उनकी ऊर्ध्व गति होती है। पितृपक्ष में आप पीपल की परिक्रमा अवश्य करें। अगर एक सौ आठ परिक्रमा लगाते हैं तो पितृदोष खत्म हो जाता है। कुछ विशिष्ट उपाय भी होते हैं, जैसे किसी भी मंदिर के परिसर में आप पीपल अथवा बरगद का वृक्ष लगा सकते हैं। रोज उसमें जल दीजिए, उसकी देखभाल करिए। जैसे जैसे वृक्ष फलता फूलता जाएगा वैसे वैसे धीरे धीरे पितृदोष दूर होते चले जाएंगे, क्योंकि इन वृक्षों पर ही सारे देवी देवता, योनिया, पितर आदि निवास करते हैं। अगर आपने किसी का भी हक छीना है या किसी मजदूर व्यक्ति की, मजबूर व्यक्ति की धन संपत्ति का हरण किया है तो उसको तुरंत लौटा दें। अगर आपके घर में पीने का पानी रखने की कोई जगह हो तो उसकी शुद्धता का ध्यान रखें। अगर पशुओं के लिए पीने का पानी आप धरते हैं तो उसमें प्याऊ लगाइए। आवारा कुत्तों को जलेबी आप खिला सकते हैं। पीपल के वृक्ष के नीचे सूर्योदय काल में एक शुद्ध घी का दीपक लगाना चाहिए, कभी भी नहीं टूटना चाहिए। इसके अलावा लास्ट उपाय है, ऐसे तो बहुत सारे उपाय हैं, आप इसमें से कोई एक उपाय कर सकते हैं, लेकिन कंटिन्यू करिएगा। लास्ट उपाय, वीडियो काफी लंबा हो जाएगा। किसी भी व्यक्ति को अपने घर के नॉर्थ वेस्ट यानी उत्तर पश्चिम, जिसे हम वायव्य कोण कहते हैं, नित्य सरसों का तेल में बराबर मात्रा में अगर बराबर मात्रा में अगर दीपक लगाते हैं पूरे पितृपक्ष में, यानी सरसों के तेल का आप दिया जलाते हैं, पूरे पितृपक्ष में दीपक लगाते हैं। अगर यही दिया आपके पीतल का हो तो ज्यादा अच्छा रहता है, और दीपक जो आपका होगा वो कम से कम दस मिनट तक जले। तो इस प्रकार से आपके पितृ प्रसन्न हो जाते हैं और पितृ शांत हो जाते हैं और जिंदगी में आप तरक्की करते चले जाते हैं। बाकी मैं आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो ज्ञानवर्धक लगा होगा। थोड़ा सा भी अगर आपको अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। बेल आइकन बटन को भी आप प्रेस कर दें ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। अभी के लिए मुझे आप इजाजत दीजिएगा और मैं अपने इष्ट श्री हरि नारायण विष्णु से यही कामना करता हूं कि आप सभी लोग खुश रहें, स्वस्थ रहें और आपकी आध्यात्मिक उन्नति आगे बढ़ती रहे। नमो नारायण, जय महाकाल, जय मां बगलामुखी।